Hello everyone, exam warrior में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे आप सभी को पता है कि हम लोग Bihar Special से संबंधित bpsc के द्वारा पूछे गए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे थे। दोस्तों, इसके पहले की दो क्लास में हम लोगों ने इसके 101 प्रश्नों को डिस्कस किया था। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो प्लीज चैनल पर जाके देख सकते हैं। आज की इस क्लास में हम लोग इसके आगे के प्रश्नों को देखेंगे, तो आप लोग क्लास को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। और अगर आप इसका PDF चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस जिले में बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई सारे एग्जाम में पूछा गया है। बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है, जो बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पश्चिमी चंपारण। ठीक है, बिहार में पाए जाने वाले कुछ अन्य वन्यजीव अभ्यारण्य की बात करते हैं जो इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपका पहला है भीमबांध वन्यजीव अभ्यारण्य। भीमबांध वन्यजीव अभ्यारण्य तो ये बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है। ठीक है, बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है भीमबांध वन्यजीव अभ्यारण्य। नेक्स्ट है गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य। गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पे स्थित है? तो ये बिहार के गया जिले और झारखंड राज्य के कोडरमा जिले में यह स्थित है गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य। नेक्स्ट है कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पे स्थित है? तो ये कैमूर जिला और रोहतास जिले में यह स्थित है कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य। ठीक है, नेक्स्ट है पंत वन्यजीव अभ्यारण्य। पंत वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पे स्थित है? तो ये बिहार के नालंदा जिले में स्थित है। ठीक है, पंत वन्यजीव अभ्यारण्य नालंदा जिले में स्थित है। नेक्स्ट कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य ये कहाँ पे स्थित है? तो ये बिहार के बेगूसराय में स्थित है। ठीक है, बेगूसराय में स्थित है कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य। और ये ध्यान रखिएगा ये रामसर स्थल भी है। ठीक है, रामसर स्थल है ये कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं नकटी डैम पक्षी अभ्यारण्य, ये भी इंपॉर्टेंट है। नकटी डैम पक्षी अभ्यारण्य तो ये कहाँ पे है? तो ये जमुई में है। ठीक है, जमुई में है। नागी डैम और नकटी डैम ये बिहार के जमुई में है। और ये भी ध्यान रखिएगा ये दोनों क्या है? रामसर स्थल है। ठीक है, ये करंट अफेयर है, ध्यान रखिएगा, रामसर स्थल है। बिहार में कुल कितने रामसर स्थल हैं? तो वर्तमान में बिहार में कुल तीन रामसर स्थल है। पहला कौन सा था? तो पहला कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य, ये पहला रामसर स्थल था। और दूसरा कौन सा है? तो नागी। और तीसरा कौन सा है? नकटी। ठीक है, ये दोनों बनाए गए हैं नागी और नकटी, जो जमुई जिले में स्थित है। तो तीन रामसर स्थल है, ये भी ध्यान रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट है विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य, इंपॉर्टेंट है ये, विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य, तो ये बिहार के भागलपुर जिला में स्थित है ये विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य। नेक्स्ट है संजय गांधी जैविक उद्यान, ये सब इंपॉर्टेंट है ये संजय गांधी जैविक उद्यान ये कहाँ पे है? तो ये पटना जिले में स्थित है संजय गांधी जैविक उद्यान। नेक्स्ट उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य ये पश्चिमी चंपारण में स्थित है, उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य। नेक्स्ट वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य, वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य अभी बताया मैंने पश्चिमी चंपारण में है और ये एक टाइगर रिजर्व भी है, ठीक है, टाइगर रिजर्व भी है और बिहार का एकमात्र टाइगर रिजर्व है अभी तक। लेकिन ध्यान रखिएगा बिहार में दूसरा टाइगर रिजर्व कहाँ बनाया जाएगा ये भी ध्यान रखिएगा, तो ये कैमूर में बनाया जाएगा, ठीक है, बिहार का दूसरा टाइगर रिजर्व कैमूर में बनाया जाएगा, इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आधुनिक बिहार का निर्माता किससे माना जाता है? इंपॉर्टेंट है, आधुनिक बिहार का निर्माता किससे माना जाता है? तो सच्चिदानंद सिन्हा को आधुनिक बिहार का निर्माता माना जाता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किसने किया? इंपॉर्टेंट है, बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किसने किया? ये कई बार आ चुका है, पिछले भी क्लास में अभी ये आ चुका था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्वामी सहजानंद सरस्वती ने बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किया था। कब किया था? तो उन्नीस सौ उनतीस में इसका गठन किया था स्वामी सहजानंद सरस्वती ने, ठीक है। एक है आपका मुंगेर में किसान सभा, ठीक है, मुंगेर में किसान सभा का गठन 1922-23 में किसने किया था? तो मोहम्मद जुबैर और श्री कृष्ण सिंह ने किया था। ये भी प्रश्न पूछा गया है तो इसको भी ध्यान रखिएगा। मुंगेर किसान सभा का गठन 1922-23 में मोहम्मद जुबैर और श्री कृष्ण सिंह ने किया था, ठीक है। नेक्स्ट है भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? इंपॉर्टेंट है, भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो महादेव लाल सर्राफ ने किया था। ऑप्शन बीस का राइट आंसर हो जाएगा महादेव लाल सर्राफ। वर्ष 1930 में भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व महादेव लाल सर्राफ ने किया था। वे गांधी जी के विचारों से काफी प्रभावित थे। इस आंदोलन में चौकीदारी कर ना देने, शराब की दुकानों के सामने विरोध प्रदर्शन, खादी के उपयोग को बढ़ावा देने आदि को देखा गया। इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। 1930 में भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व महादेव लाल सर्राफ ने किया था। उसके बाद ये भी ध्यान रखिएगा, मुंगेर जिले में श्री कृष्ण सिंह के नेतृत्व में नमक सत्याग्रह का आयोजन किया गया, ठीक है। अगर पूछा जाए मुंगेर में किसने किया था तो श्री कृष्ण सिंह ने किया था। राजेंद्र प्रसाद ने इस नमक सत्याग्रह आंदोलन की रूपरेखा तैयार की। नमक सत्याग्रह के दौरान चंपारण जिले में तेरह लोगों के एक समूह का नेतृत्व विपिन बिहारी वर्मा ने किया था, ये भी ध्यान रखिएगा। चंपारण जिले में तेरह लोगों के एक समूह का नेतृत्व किसने किया था? विपिन बिहारी वर्मा ने किया था। नमक सत्याग्रह की शुरुआत 16 अप्रैल 1930 को पटना में हुई और मंगल तालाब के पास नमक कानून तोड़ने के लिए नक, नखास पिंड को चुना गया। इसको भी आप लोग ध्यान रखिए। अगर पूछा जाए बिहार में नमक सत्याग्रह की शुरुआत कब हुई थी, तो 16 अप्रैल 1930 को पटना में, और मंगल तालाब के पास कानून तोड़ने के लिए नखा, नखास पिंड को चुना गया था। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार में उन्नीस सौ उनतालीस में अंबरी या अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? इंपॉर्टेंट है। बिहार में उन्नीस सौ उनतालीस में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राहुल सांकृत्यायन ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। राहुल सांकृत्यायन ने उन्नीस सौ उनतालीस में बिहार में अंबरी या अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किया था। वे हिंदी साहित्य के एक अद्वितीय व्यक्ति थे। इस आंदोलन के दौरान उन्हें झूठे मामले में फंसाया गया और छह महीने की कैद की सजा सुनाई गई थी। ठीक है, राहुल सांकृत्यायन को। नेक्स्ट बढ़ते हैं, बिहार में सर्च लाइट अखबार के संपादक कौन थे? इंपॉर्टेंट है। सर्च लाइट अखबार के संपादक कौन थे बिहार में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Murli Mohan Prasad. Option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है ये। ठीक है, नेक्स्ट है, उन्नीस सौ चौंतीस में बिहार में सोशलिस्ट पार्टी का गठन किसने किया था? देखिए ये प्रश्न कई बार आया है, इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ चौंतीस में बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन किसने किया था? तो इसके ऑप्शन के according option A Phulan Prasad Verma ने इसका गठन किया था। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कब किया था? उन्नीस सौ इकतीस में किया था। ठीक है, अब बिहार सोशलिस्ट पार्टी के बाद उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की नींव रखी गई। पार्टी के निम्नलिखित उद्देश्य थे: समाजवादी विचारों का प्रचार प्रसार, मजदूर और किसान संगठन का गठन। देखिए अगर पूछा बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन तो उन्नीस सौ इकतीस में, अगर पूछा जाए कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब किया गया था तो उन्नीस सौ चौंतीस में इसका गठन किया गया था। इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, अभी आगे भी प्रश्न आएगा। नेक्स्ट, कश्मीर घाटी के अंतिम मुस्लिम शासक यूसुफ शाह चक को सम्राट अकबर द्वारा बिहार निर्वासित कर दिया गया था। उन्हें कहां दफनाया गया था? करा कश्मीर घाटी के अंतिम मुस्लिम शासक यूसुफ शाह चक को सम्राट अकबर द्वारा बिहार निर्वासित कर दिया गया था, यानी भेज दिया गया था। उन्हें कहाँ दफनाया गया था? तो इन्हें जो है नालंदा में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नालंदा में दफनाया गया था। यूसुफ शाह चक को नालंदा में दफनाया गया था। वह कश्मीर घाटी का अंतिम शासक था, इसको भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, कश्मीर घाटी का अंतिम शासक था। उसने पंद्रह सौ उन्यासी से लेकर पंद्रह सौ छियासी तक कश्मीर पर शासन किया था। वह स्वतंत्र कश्मीर के अंतिम मूल शासकों में से एक था। ठीक है, ये कश्मीर का जो है अंतिम शासक था। उसे मुगल सम्राट अकबर ने कैद कर लिया था और बाद में बिहार निर्वासित कर दिया था। उसे नालंदा जिले के इस्लामपुर ब्लॉक में जमीन दी गई थी और 500 सैनिकों की घुड़सवार सेना रखने की अनुमति भी दी गई थी। जिस स्थान पर वह बसा था उसे कश्मीर चक के नाम से जाना जाता था। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, जहां पर वह बसा था उसे चक, कश्मीर चक के नाम से जाना जाता था। पंद्रह सौ बानवे में उड़ीसा में उसकी मृत्यु हो गई और उसे कश्मीर चक से सटे बिस्वाक में दफनाया गया। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस जिले में धारवाड़ भूवैज्ञानिक संरचनाएं नहीं है? इंपॉर्टेंट है, ये पढ़ चुके हैं। निम्नलिखित में से किस जिले में धारवाड़ भूवैज्ञानिक संरचनाएं नहीं है? तो रोहतास में नहीं पाई जाती है। रोहतास में आपका विंध्यन क्रम की चट्टानें पाई जाती है यहाँ पे। ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बारे में पिछली क्लास में हमने मैप के माध्यम से पढ़ा था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रोहतास। देखिए, अगर धारवाड़ की बात करते हैं तो धारवाड़ जो है बिहार के दक्षिण पूर्व में पाया जाता है। जैसे आपका मुंगेर हो गया, जमुई हो गया, नवादा जिले में, इन सब में पाया जाता है ये धारवाड़ चट्टान। विंध्यक रॉक की बात करते हैं तो विंध्यन रॉक जो है ये बिहार के दक्षिण पश्चिम भाग में, जैसे आपका कैमूर जिला हो गया, रोहतास जिला हो गया, यहाँ पे कौन सी क्रम की चट्टान, तो विंध्यन रॉक पाई जाती है यहाँ पे। ठीक है, विंध्यन चट्टान। नेक्स्ट आपका तृतीयक या टर्सरी, तो ये आपका कहाँ पाया जाता है? तो बिहार के हिमालयी तराई क्षेत्र में पाया जाता है। ठीक है, और चतुर्थ चट्टान की बात करते हैं तो प्लेस्टोइन और हाल में समय में निर्मित हुआ है ये, और हिमालय और छोटा नागपुर पठार के बीच यह पाए जाते हैं। ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं डिटेल से मैप के माध्यम से। नेक्स्ट है, बिहार राज्य में गंगा नदी के किनारे स्थित जिलों की संख्या है। बिहार राज्य में गंगा नदी के किनारे कितने जिले स्थित हैं? तो बारह जिले स्थित हैं। ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन कौन से जिले हैं? तो बक्सर हो गया, भोजपुर, सारण, पटना, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, मुंगेर, खगड़िया, कटिहार, भागलपुर और लखीसराय। टोटल जिले कितने हैं? तो बारह जिले हैं। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है और इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है? अभी मैंने बताया था पहले ही प्रश्न में, इसमें वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा जो मुंगेर जिले में स्थित है, तो भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पे है? तो ये मुंगेर जिले में स्थित है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, भीम बांध। ठीक है, नेक्स्ट आपका बरेला सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य इंपॉर्टेंट है, ये वैशाली में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी। तो ये कभी कभी स्था, स्थापना भी पूछ लेता है, इसको ध्यान रखिएगा। भीम बांध मुंगेर में है, उन्नीस सौ छिहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। गौतम बुद्ध, ये सब बता चुका हूँ, गया में उन्नीस सौ छिहत्तर में, यहाँ पे रिवीजन हो जाएगा आप लोगों का। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य, तो कैमूर और रोहतास में इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में हुई थी। ध्यान रखिए कैमूर में दूसरा टाइगर रिजर्व बनाया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य तो बेगूसराय में इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तासी में हुई थी। कांवर झील की बात करते हैं तो ये एशिया की सबसे बड़ी गोखुर झील है, ये बेगूसराय में स्थित है, इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है, ये टीचर के एग्जाम में पूछा गया है, bpsc वैसे पूछ अपने एग्जाम में पूछती है, तो ध्यान रखिएगा। नागी बांध पक्षी अभ्यारण्य तो जमुई में है, नकटी भी आपका जमुई में है, और दोनों क्या है, ये तीनों ध्यान रखिएगा, ये तीनों क्या है, रामसर स्थल है, ठीक है, रामसर स्थल है ये तीनों, ठीक। उसके बाद पंच वन्यजीव अभ्यारण्य राजगीर नालंदा में है, संजय गांधी मैंने बताया पटना में है, उदयपुर ये पश्चिमी चंपारण में है, ठीक है। वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान सभी को पता है पश्चिमी चंपारण में है, टाइगर रिजर्व भी है। वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य पश्चिमी चंपारण में है। विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य ये भागलपुर में है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ नब्बे में हुई थी, ठीक। नेक्स्ट है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार का वह जिला जिसने सबसे अधिक लिंगानुपात दर्ज किया। देखिए सब प्रश्न रिपीट होते हैं इसलिए सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कई बार पूछा गया ये, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गोपालगंज की का जो है लिंगानुपात सबसे ज्यादा है, कितना है तो एक हजार इक्कीस यहाँ का लिंगानुपात है। सबसे कम अगर पूछा जाए तो किसका है, सबसे कम लिंगानुपात मुंगेर जिले का है, ठीक है, ये सब पढ़ा चुका हूँ, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित जिलों में से किस जिले में घने पर्णपाती वन क्षेत्र अधिक है? करा किस जिले में घने पर्णपाती वन क्षेत्र अधिक है, तो पश्चिमी चंपारण में, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, पश्चिमी चंपारण में घने पर्णपाती वन पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार का वह जिला, बिहार का वह जिला जिसमें गंगा नदी की लंबाई सबसे अधिक है, करा जो है वह जिला कौन सा है जिसमें गंगा, गंगा नदी की लंबाई सबसे ज्यादा है, तो पटना का है, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। पटना में सबसे ज्यादा गंगा बहती है, लंबाई ज्यादा है, कितना है तो निन्यानवे किलोमीटर इसकी लंबाई है पटना में, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको क्लास पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट भी करें। आप लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, कमेंट करते हैं, इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है जिससे हम आप लोगों के लिए क्लास को ला पाते हैं। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और कोई सुझाव भी हो तो वो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक दर्ज किया गया है? कह रहा दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व जो है सबसे ज्यादा किसका है, तो शिवहर का है, ठीक है, शिवहर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जनगणना के बारे में पढ़ा चुका हूं, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपने पिछली क्लास नहीं देखी है तो प्लीज उसको जो आके सारी क्लास को आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, सारी क्लास इसमें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। शिवहर का कितना अठारह सौ बयासी है, वैशाली का सत्रह सौ सत्रह, पटना का अठारह सौ तेईस, दरभंगा का सत्रह सौ अट्ठाईस, ठीक है। देखिए यहाँ पे कुछ डाटा दिया उसको देख लेते हैं।
दस की वृद्धि, दस की वृद्धि 2001 से 2011 की बात करते हैं तो भारत का कितना है तो 17.7% है। अगर बिहार की बात करते हैं तो कितना है तो 25.42% है कि आपका दस की वृद्धि। शहरीकरण भारत का कितना है तो 31.2% और बिहार का कितना है तो 11.3% है। इसको कंपेयर करके पढ़ सकते हैं। जनसंख्या घनत्व अगर पूछा जाए तो भारत का 382 है, बिहार का कितना है एक ग्यारह सौ छह है, जो कि क्या है सबसे ज्यादा है। ठीक है, सबसे ज्यादा है बिहार का जनसंख्या घनत्व भारत में। लिंगानुपात 943 है भारत का और 918 ये बिहार का है। साक्षरता दर चौहत्तर दशमलव जीरो चार ये भारत का है और इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत ये क्या है बिहार का है, और जो कि क्या है ये सबसे कम, ठीक है, जो सबसे कम है ये बिहार का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित सहायक नदियों में से कौन सी गंगा नदी बेसिन का हिस्सा है? करा कौन सी गंगा नदी बेसिन का हिस्सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उत्तरी कोयल। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तरी कोयल ध्यान रखिएगा ये सोन नदी की सहायक नदी है और सोन नदी गंगा की सहायक नदी है। शंख की बात करते हैं तो शंख ये ब्राह्मणी नदी की सहायक नदी है और दक्षिणी कोयल भी ब्राह्मणी नदी की सहायक नदी है और बराकर नदी ये दामोदर नदी की सहायक नदी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। गंगा की बात करते हैं तो गंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो उत्तराखंड के गंगोत्री ग्लेशियर से यह निकलती है। इसकी लंबाई कितनी है? तो 2525 किलोमीटर गंगा की लंबाई है। गंगा की दाहिनी दाहिनी सहायक नदियां यमुना, सोन, चंबल, देखिए महानंदा नहीं होगा, कर्मनाशा, ठीक है, दाहिनी ओर यानी जो गंगा की इस तरफ से आके नदियां मिलती हैं, जिसमें आपका हो गया यमुना हो गया, सोन नदी, चंबल नदी, ठीक है, और कर्मनाशा नदी हो गया। और जो है उत्तर की तरफ यानी जो बाईं ओर नदियां आके गंगा में मिलती हैं, कौन कौन सी नदी है? जैसे आपका महाकाली हो गया, गंडक हो गया, कोशी, रामगंगा, घाघरा, ये सब जो है बाईं ओर की सहायक नदियां हैं गंगा की, ठीक है। उत्तरी कोयल छोटा नागपुर पठार पर निकलती है और यह झारखंड में बहती है और सोन नदी में जाकर गिरती है, यानी उत्तरी कोयल ये सोन नदी की सहायक नदी है और जो गंगा नदी बेसिन का एक हिस्सा है। और दक्षिणी कोयल और शंख नदी ये ब्राह्मणी नदी की सहायक नदी है, ठीक है। नेक्स्ट है, हर साल 22 मार्च को मनाया जाने वाले बिहार दिवस का क्या महत्व है? सभी को पता होगा, देखिए कितनी बार रिपीट हुआ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। 1912 में बंगाल प्रेसिडेंसी से बिहार के अलग होने की याद में इसे मनाया जाता है, ठीक है। 22 मार्च को बिहार स्थापना दिवस, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसी दिन जो है बिहार बंगाल से अलग हुआ था। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस नदी पर बनने वाले मंडल बांध परियोजना की आधारशिला रखी? देखिए ये 65, अ, bpsc में पूछा गया प्रश्न है, उस समय करंट अफेयर था ये। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तरी कोयल। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और उत्तरी कोयल जो है ये सोन नदी की सहायक नदी है, अभी हमने पढ़ा। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कुछ नदी घाटी परियोजनाएं दिया है यहाँ पे, इसको आप लोग देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग। पाटलिपुत्र में आयोजित प्रथम जैन परिषद के अध्यक्ष कौन थे? ध्यान रखिएगा ये पहली जैन परिषद है, ठीक है, बौद्ध परिषद नहीं है, जैन परिषद। करा पाटलिपुत्र में आयोजित प्रथम जैन परिषद का अध्यक्ष कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Sthulabhadra. Option C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रथम जैन परिषद या संगीति कहाँ पे हुई थी? तो पाटलिपुत्र में हुई थी और इसकी अध्यक्षता स्थूलभद्र ने की थी। प्रथम जैन परिषद महावीर की मृत्यु के पश्चात के 160 वर्ष बाद पाटलिपुत्र यानी आधुनिक बिहार में लगभग 300 ईसा पूर्व में आयोजित की गई थी। इसकी अध्यक्षता स्थूलभद्र ने किया था। इस परिषद में जैन धर्म दो गुटों में विभाजित हो गया, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कब विभाजित हुआ था? तो प्रथम जैन संगीत में और किसमें? तो श्वेतां-, श्वेतांबर और दिगंबर, दो गुटों में जैन धर्म विभाजित हो गया था। अविभाजित जैनियों के अंतिम आचार्य और दिगंबर संप्रदाय के नेता भद्रबाहु और उनके अनुयायी भूख से बचने के लिए कर्नाटक के श्रावण बेलगोला भाग गए। श्वेतांबर संप्रदाय के नेता और निर्माता स्थूलभद्र और उनके अनुयायी मगध में ही रहे। इस संगीत के दौरान जैनियों ने महावीर की शिक्षाओं को 12 अंगों में वर्गीकृत किया था, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, किस शासक ने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र स्थानांतरित की थी? सभी को पता है, कई बार बता चुका हूं इसके बारे में। तो उद-, उदयन ने, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा उदयन। और उदयन जो है ये हर्यक वंश का शासक था और जो है अजात शत्रु का क्या था, ये पुत्र था, ठीक है। नेक्स्ट है, 1922 में गया अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? ये भी प्रश्न आ चुका, देखिए कई बार रिपीट हुआ है। तो सी आर दास यानी चितरंजन दास ने इसकी अध्यक्षता की थी 1922 गया अधिवेशन की। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी आर दास। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 28 दिसंबर 1885 को इसकी स्थापना हुई थी। किसने किया था? ए ओ ह्यूम ने इसकी स्थापना की थी। इसकी पहली बैठक जो है उन्नीस सौ, अ, अठारह सौ पचासी में, में हुई थी बंबई में, और इसकी अध्यक्षता डब्ल्यू सी बनर्जी ने किया था, ठीक है। 38वां कांग्रेस अधिवेशन 1922 में गया में हुआ था, इसकी अध्यक्षता चितरंजन दास ने किया था, जिन्हें देशबंधु के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और इन्होंने 1923 में स्वराज पार्टी की भी स्थापना की थी, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 में बिहार के नील उत्पादकों का सवाल किसने उठाया था? इंपॉर्टेंट है, ये पूछा गया है, टीचर वाले एग्जाम में पूछा गया था ये।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में बिहार के नील उत्पादकों का सवाल किसने उठाया था? तो राजकुमार शुक्ला ने उठाया था और इन्हीं के बुलावे पर महात्मा गांधी जी चंपारण गए थे। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा राजकुमार शुक्ला। ठीक है, और 1916 का जो लखनऊ अधिवेशन था इसकी अध्यक्षता किसने किया था? ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इसकी अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने किया था। ठीक है, अंबिका चरण मजूमदार ने इसकी अध्यक्षता की थी। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर कोसी नदी गंगा नदी में मिलती है? करा किस स्थान पर जो कोसी नदी है ये गंगा में मिलती है, इंपॉर्टेंट है ये, तो ये कुर्सेला में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कुर्सेला। कोसी नदी कुर्सेला यानी कटिहार बिहार जिला के पास गंगा नदी में मिलती है। ठीक है, कोसी नदी कुर्सेला कटिहार के पास गंगा नदी में मिलती है। कोसी नदी को इसकी सात सहायक नदियों के कारण सप्त कोसी के नाम से भी जाना जाता है। कोसी नदी को जो है इसकी सहायक नदियों के कारण जो है सात सहायक नदियां हैं, इसलिए इसे सप्तकोसी के नाम से जाना जाता है और इसे बिहार का शोक भी कहा जाता है। सभी को पता होगा क्योंकि ये बाढ़ का कारण बनती है, इसलिए अपना मार्ग परिवर्तित करती रहती है। ठीक है, नेक्स्ट है, किस आंदोलन में बिहार के किसानों ने चौकीदारी कर देने से इनकार कर दिया था? इंपॉर्टेंट है, चौकीदारी कर देने से इनकार कर दिया था बिहार के किसानों ने किस आंदोलन में? तो ये सविनय अवज्ञा आंदोलन में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार पूछा गया है। ठीक है, प्रश्न आ चुका है ये, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन बिहार के भूवैज्ञानिक इतिहास के इतिहास में नवीनतम है? करा कौन जो है नवीनतम है? तो जो बिहार का मैदान है ये आपका क्या है? नवीनतम है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, गंगा नदी और उसके सहायक नदियों द्वारा बहाकर लाई गई गाद से विशाल जलोढ़ मैदान का निर्माण हुआ। आप सभी को पता है जो बिहार जो गंगा नदी है ये बिहार के बीच से होकर बहती है, तो जो अपने साथ गाद लाती है यानी उससे जो है जलोढ़ मृदा का यानी मैदान का निर्माण हुआ है। यह उत्तर पश्चिम में सोमेश्वर पर्वतमाला और दक्षिण के पहाड़ी क्षेत्र के बीच और पश्चिमी में उत्तर प्रदेश से लेकर पूर्व में पश्चिम बंगाल तक यह फैला हुआ था, फैला हुआ है। यह मैदान गंगा नदी द्वारा उत्तर और दक्षिण बिहार के मैदानों में विभाजित है। ठीक है, इसको आप लोग देख लीजिएगा, डिटेल से पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे इंपॉर्टेंट है ये। PDF आप लोग टेलीग्राम से ले लीजिएगा। PDF के लिए आप लोग के लिए एक कंडीशन है, PDF अगर आप लोग इस क्लास पे 200 लाइक कर देते हैं, ठीक है, और 50 कमेंट कर देते हैं, तो इसका PDF आप लोगों का टेलीग्राम पे अपलोड हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी या बांगर मिट्टी बिहार के निम्नलिखित किस क्षेत्र में पाई जाती है? पुरानी जलोढ़ मिट्टी या बांगर मिट्टी बिहार के किस करा पुरानी जलोढ़ मिट्टी या बांगर मिट्टी बिहार के निम्नलिखित किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो ये पटना और गया। ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर होगा पटना और गया। देखिए, उत्तर बिहार के मैदान की मिट्टी पाइडमोंट दलदली मिट्टी, पाइडमोंट दलदली मिट्टी पश्चिमी चंपारण के उत्तर पश्चिमी भागों में बनती है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पीडमोंट या पाइडमोंट जो मिट्टी होती है पश्चिमी चंपारण जिले में पाई जाती है, मैंने बताया था, ये इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा आप लोग। तराई मिट्टी या बिहार या मिट्टी बिहार के उत्तरी भाग सोमेश्वर पर्वतमाला के दक्षिण में पाई जाती है और पश्चिमी चंपारण से किशनगंज और अररिया जिलों तक या सकरी पट्टी के रूप में फैली हुई है तराई मिट्टी, ठीक है। और जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी ये इसका जलोढ़ मिट्टी की बात करते हैं। जलोढ़ मिट्टी दो प्रकार की होती है। देखिए पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है, उसे बांगर कहा जाता है, ठीक है। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहा जाता है और नवीन जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है, उसे खादर कहा जाता है, ठीक है। इसके बारे में आप लोग देख लीजिएगा, डिटेल से पढ़ना चाहेंगे तो पढ़ लीजिएगा इसको। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग। बिहार में बरौनी रिफाइनरी किसके सहयोग से स्थापित की गई थी? बिहार में बरौनी रिफाइनरी किसके सहयोग से स्थापित की गई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, तो सोवियत संघ, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सोवियत संघ के सहयोग से इसकी स्थापना की गई थी और ये बिहार के बेगूसराय जिले में स्थित है, इसको ध्यान रखिएगा। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौसठ में बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिन्हा के ड्रीम प्रोजेक्ट के रूप में सोवियत संघ के सहयोग से बनाया गया था। इसे एक मिलियन टन प्रतिवर्ष की रिफाइनरी क्षमता के साथ चालू किया गया था। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौसठ सोवियत संघ की सहायता से की गई थी, ठीक है। बेगूसराय में है, ये भी पूछा गया है। नेक्स्ट है, बिहार का प्रसिद्ध पशु मेला कार्तिक पूर्णिमा पर कहाँ आयोजित किया जाता है? जो पशु मेला होता है ये कहाँ पे आयोजित होता है? तो ये आपका सोनपुर में, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सोनपुर में इसका आयोजन किया जाता है। सोनपुर मेला के नाम से भी यह जाना जाता है, ठीक है। सोनपुर मेला एक प्रसिद्ध पशु मेला है जो नवंबर के महीने में कार्तिक पूर्णिमा पर बिहार के सोनपुर में आयोजित किया जाता है, जो पवित्र नदियों गंगा और गंडक के संगम पर स्थित है। यह एशिया का सबसे बड़ी पशु, सबसे बड़े पशु मेले में से एक है, ठीक है। एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला है ये। नेक्स्ट है, दक्षिण बिहार में लोकप्रिय पारंपरिक जल संरक्षण सिंचाई प्रणाली को क्या कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। करा दक्षिण बिहार में जो लोकप्रिय पारंपरिक जल संरक्षण सिंचाई प्रणाली है उसे क्या कहा जाता है? उसे आहार पाइन के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए आहार पाइन कहा जाता है उसे, ठीक है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पटना यूथ एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? इंपॉर्टेंट है। पटना यूथ एसोसिएशन की स्थापना 1927 में हुई थी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसकी स्थापना किसने किया था ये भी ध्यान रखिएगा, तो श्री मनिंद्र नारायण राय ने इसकी स्थापना की थी 1927 में।
नेक्स्ट है, बख्तियार खिलजी के बिहार पर आक्रमण का सबसे पहला विवरण में वर्णित है। इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। बख्तियार खिलजी के बिहार पर आक्रमण करने का पहला विवरण किसमें वर्णित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तबकात नासरी में इसका वर्णन किया गया है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तबकात नासरी जो है ये किसकी रचना है? तो मिनहाज उस सिराज की यह रचना है, ठीक है, इसने लिखा तबकात नासरी। 1200 ईस्वी में अफगान सैन्य प्रमुख बख्तियार खिलजी के बिहार पर आक्रमण करने का सबसे पहले संदर्भ मिनहाज उस सिराज जुजरानी द्वारा लिखित तबकात नासरी में मिलता है। अच्छा, खिलजी ने यानी बख्तियार खिलजी ने बिहार पर आक्रमण किया और नालंदा, विक्रमशिला और ओदंतपुरी विश्वविद्यालय को इसने नष्ट कर दिया था। नालंदा विश्वविद्यालय की बात करते हैं, इसकी स्थापना किसने किया था? तो इसकी स्थापना कुमार गुप्त ने किया था, ठीक है, कुमार गुप्त ने इसकी स्थापना की थी। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया था? तो इसकी स्थापना धर्मपाल ने किया था, पाल वंश के शासक धर्मपाल ने। और ओदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया था? तो पाल वंश के संस्थापक गोपाल ने इसकी स्थापना की थी, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार के निम्नलिखित भागों में से कौन सा भूगर्भीय दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना? करा कौन सा जो है भूगर्भीय दृष्टि से पुराना है? तो रोहतास का पठार जो है ये पुराना है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, रोहतास का पठार, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, बिहार में किस प्रकार के उद्योगों की संभावनाएं, संभावनाएं और संभावनाएं हैं, ठीक है, किस प्रकार की संभावनाएं हैं बिहार में? तो कृषि आधारित उद्योग, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बिहार का अधिकांश क्षेत्र से आच्छादित है, बिहार का अधिकांश क्षेत्र से आच्छादित है किससे जो है? तो जलोढ़ मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है बिहार में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। देखिए बिहार का अधिकांश क्षेत्र जलोढ़ मिट्टी से आच्छादित है। बिहार में तीन प्रकार की मिट्टियां हैं, गंगा का जलोढ़, ठीक है, गंगा का जलोढ़ बिहार के मैदान नए और पुराने दोनों को कवर करता है। पीडमोंट दलदली मैंने बताई है पश्चिमी चंपारण में पाया जाता है। तराई मिट्टी नेपाल की सीमा के साथ उत्तरी राज्य में, सात राज्य के उत्तरी भागों में पाई जाती है तराई मिट्टी, ठीक है। नेक्स्ट है, सुवर्ण भूमि का शासक जिसने नालंदा में एक बौद्ध मठ की स्थापना की और अपने राजदूत के माध्यम से देवपाल से इसके रखरखाव के लिए पांच गांव देने का अनुरोध किया था, वह था। इंपॉर्टेंट है, करा स्वर्ण भूमि का शासक जिसने नालंदा में एक बौद्ध विहार मठ की स्थापना की और अपने राजदूत के माध्यम से देवपाल से इसके रखरखाव के लिए पांच गांव देने का अनुरोध किया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बालपुत्र देव ने। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत के राज्यों में सबसे कम साक्षरता दर, यानी जनगणना 2011 के अनुसार पूछा है इसमें, के मामले में बिहार का स्थान क्या है? तो मैंने बताया अभी कि जो है बिहार की साक्षरता दर, दर क्या है, सबसे कम है, तो यानी पहला स्थान है बिहार का इसमें। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार का साक्षरता दर कितना है? तो इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत है बिहार का साक्षरता दर, जो क्या है भारत में सबसे कम है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण पहली बार वित्तीय वर्ष के लिए प्रकाशित किया गया था, तो 2006-7 के लिए पहली बार बिहार आर्थिक सर्वेक्षण आया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा, बीस का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसे जो है सुशील मोदी के द्वारा जो है प्रस्तुत किया गया था, जो उस समय बिहार के क्या थे, उप मुख्यमंत्री थे और वित्त मंत्री भी थे। नेक्स्ट है, किस क्षेत्र में आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था? करा किस क्षेत्र में आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था? तो बिहार में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, बिहार में। नेक्स्ट है, बंगाल और बिहार में भूमि पर किराएदारों के अधिकारों को बंगाल काश्तकारी अधिनियम द्वारा कब मान्यता दी गई थी? इंपॉर्टेंट है, बिहार और बंगाल और बिहार में भूमि पर किराएदारों के अधिकारों को बंगाल काश्तकारी अधिनियम द्वारा कब मान्यता दी गई थी? तो ये अठारह सौ पचासी में आया था बंगाल काश्तकारी अधिनियम। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, गांधी जी के असहयोग आंदोलन ने लोगों से शराब से बचने का आग्रह किया। इसके परिणाम स्वरूप सरकार को राजस्व पर गंभीर नुकसान हुआ। एक प्रांत की सरकार ने लोगों को फिर से शराब पीने के लिए राजी करने के लिए शराब पीने वाले प्रमुख व्यक्तियों की एक सूची प्रकाश प्रसारित की और उस प्रांत का नाम बताइए। तो ये किस प्रांत में हुआ था? तो बिहार में हुआ था ये। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बिहार। ठीक है, नेक्स्ट, बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब किया गया था? ये अभी मैंने बताया था, उन्नीस सौ इकतीस में इसका गठन किया गया था बिहार सोशलिस्ट पार्टी का। ठीक है, इसका गठन गंगा शरण सिन्हा, राम वृक्ष बेनीपुरी और रामानंद मिश्रा जैसे नेताओं ने किया था उन्नीस सौ इकतीस में। ठीक है, उसके बाद उन्नीस सौ चौंतीस में जयप्रकाश नारायण ने पटना के अंजुमन इस्लामिया हॉल में एक बैठक बुलाई और औपचारिक रूप से बिहार कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन किया। ठीक है, अगर पूछा बिहार सोशलिस्ट पार्टी तो बिहार कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी तो उन्नीस सौ चौंतीस में इसका गठन हुआ था और इसकी अध्यक्षता किसने किया था? तो आचार्य नरेंद्र देव इसके अध्यक्ष थे और जयप्रकाश नारायण क्या थे, इसके महासचिव थे उन्नीस सौ चौंतीस में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान रखिएगा दोनों सन। नेक्स्ट है, बिहार के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है? करा कौन सा जो है नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है? तो पूर्णिया साझा नहीं करता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाए। देखिए, बिहार का पूर्णिया जिला नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता। जो नेपाल है ये बिहार के से सात जिले लगते हैं, ये ध्यान रखिएगा। कौन कौन से जिले? एक तो आपका पश्चिमी चंपारण, उसके बाद पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी लगता है, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज, ठीक है। ये सात जिले लगते हैं नेपाल से, ठीक है। और जो है नेपाल, ये पश्चिमी चंपारण के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत के बिहार राज्य में एकमात्र यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है? देखिए एकमात्र नहीं, अब आप कई सारे हो गए हैं। ये आपका महाबोधि और नालंदा, विक्रम शिला मठ, ये सब भी क्या है, यूनेस्को स्थल है। तो ऑप्शन इसका राइट आंसर है। देखिए महाबोधि ये आपका बोधगया में है, 2002 में से शामिल किया गया था। नालंदा, नालंदा जो है आपका, ये आपका ये नालंदा में है और 2016 में से शामिल किया गया था, ठीक है, नालंदा महाविहार। और विक्रमशिला विहार ये भागलपुर में है और 2016 में से शामिल किया गया था। तो तीनों ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार से भारत की संविधान सभा के सदस्य कौन थे? बिहार से करा कि जो संविधान सभा थी उसके सदस्य कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई, एक से अधिक होगा। ये भी थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी थे, जगजीवन राम भी थे और श्याम नंदन प्रसाद भी थे, ऑप्शन ई। देखिए संविधान सभा में बिहार के व्यक्तित्व इस प्रकार: डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, श्री अनुग्रह नारायण सिन्हा, श्री कृष्ण सिन्हा, महाराजा कामेश्वर सिंह, श्री जगत नारायण लाल, श्री श्याम संतन सहाय, श्री सत्यनारायण सिन्हा, श्री जयपाल सिंह, बाबू जंगियाराम और श्री राम नारायण सिंह और श्री ब्रिजेश्वर प्रसाद। ये सब जो है संविधान सभा में शामिल थे जो बिहार से थे, ठीक है। नेक्स्ट है, कैमूर पठार किसके लिए प्रसिद्ध है? जो कैमूर का पठार है किसके लिए प्रसिद्ध है? आ चुका है प्रश्न, चूना पत्थर के लिए। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, चूना पत्थर के लिए। नेक्स्ट है, स्वामी सहजानंद सरस्वती ने नामक आ, स्वामी सहजानंद सरस्वती ने नामक पत्रिका प्रकाशित किया था, किस कौन सी? तो हुंकार। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, हुंकार पत्रिका स्वामी सहजानंद ने प्रकाशित किया था और इन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना भी की थी, इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, पटना में अनुशीलन समिति की एक शाखा किसने स्थापित की थी? ये देखिए प्रश्न रिपीट हुआ है, तो सचिंद्र नाथ सन्याल ने इसकी स्थापना की थी पटना में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी। सचिन नाथ सन्याल एक क्रांतिकारी थे, वह हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापक में से एक थे। उन्होंने 1913 में पटना अनुशीलन समिति की शाखा की स्थापना की थी। काकोरी ट्रेन एक्शन में शामिल होने के कारण उन्हें आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई और सेलुलर जेल में कैद कर दिया गया, जहां उन्होंने 1922 में बंदी जीवन नामक अपनी पुस्तक लिखी थी। ये ध्यान रखिएगा, बंदी जीवन ये किसकी रचना है? तो सचिंद्र नाथ सन्याल की यह रचना है। वह और गांधी जी एक साथ मिलकर काम करते रहे। 1920 और 1924 के बीच यंग इंडिया में प्रकाशित एक प्रसिद्ध बहस, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट है, 1937 में बिहार में पहला भारतीय मंत्रिमंडल किसके नेतृत्व में अस्तित्व में आया? इंपॉर्टेंट है। 1937 में बिहार में पहला भारतीय मंत्रिमंडल किसके नेतृत्व में अस्तित्व में आया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मोहम्मद यूनुस के नेतृत्व में, ऑप्शन बी। देखिए, भारत सरकार अधिनियम 1935 राज्य में संवैधानिक उपचार और प्रांतीय स्वायत्तता के साथ साथ केंद्र में दोहरा प्रशासन लेकर आया, जिसके परिणाम स्वरूप कई रचनात्मक कार्य हुए। उदाहरण के लिए एक सौ बावन चुनाव क्षेत्र में चुनाव हुए। कांग्रेस ने 107 सदस्यों के साथ चुनाव लड़ा, जिसमें अट्ठानवे विजेता रहे। ये ध्यान रखिएगा, अगर पूछा जाए प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत कब हुई थी, तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत हुई थी। ठीक है, प्रांतों में नहीं केंद्र में, ठीक है, केंद्र में, ठीक है। अगर प्रांतों में पूछा जाए तो प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत 1919 में हुआ था। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग, इसको आप लोग देख लीजिए, पढ़ लीजिए डिटेल से। नेक्स्ट, 1922 से 1923 में मुंगेर में किसान सभा का आयोजन किसने किया था? बता, बता चुका हूं इसके बारे में, तो श्री कृष्ण सिंह और मोहम्मद जुबे दोनों ने किया था। ठीक है, आ चुका है प्रश्न, ऑप्शन ई, इनमें से एक से अधिक, ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, Barh super thermal power station किस राज्य में स्थापित है? तो बिहार में ये Barh super thermal power station, option A इसका राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ पे है ये? बिहार में यह स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सी नदी फतुआ में गंगा में मिलती है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी फतुआ में गंगा से मिलती है? तो पुनपुन नदी मिलती है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पुनपुन नदी। या हजारीबाग, हजारीबाग पठार से निकलती है और फतुआ में गंगा में मिल जाती है पुनपुन नदी। मुख्य सहायक नदियां दोरधा, ब्यूटेन, मदार और मोरहर इसके सहायक नदियां हैं। या झारखंड के पलामू जिले से निकलती है पुनपुन नदी और भारतीय राज्यों झारखंड और बिहार के चतरा, औरंगाबाद, गया और पटना जिले से होकर यह बहती है। नदी का उल्लेख वायु और पद्म पुराणों में गया महात महात्म के संबंध में पुनः पुनः के रूप में किया गया है, जिसका नाम जो है पुनपुन समाधि रूप है। ठीक है, मुजफ्फरपुर, दरभंगा और चंपारण जिले में कौन सी मिट्टी मुख्य रूप से पाई जाती है? मुजफ्फरपुर, दरभंगा और चंपारण जिले में कौन सी मिट्टी जो है मुख्य रूप से पाई जाती है? तो नई जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नई जलोढ़ मिट्टी। ठीक है, देखिए मिट्टी के प्रकार जैसे बलथर या आपका कैमूर पाई जाती है, इंपॉर्टेंट है। ये गुण क्या होता है इसका? रेतीला होता है, चूना युक्त होता है, पीली होती है ये। ताल मिट्टी ये आपका पटना और मुंगेर में भारी मिट्टी होती है। तराई मिट्टी चंपारण और किशनगंज में रेतीला, चूना युक्त, भूरा और हल्का पीला। जो बांगर होता है ये पटना, गया और रोहतास में, ठीक है। और जो खादर होता है मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, सहरसा, दरभंगा और बाल सुंदरी, ये इंपॉर्टेंट है। बाल सुंदरी आपका सहरसा, पूर्वी और पश्चिमी चंपारण में यह पाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन जो है कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतीस में इसका गठन हुआ था। बिहार प्रांतीय किसान सभा का किसने किया था? तो स्वामी सहजानंद सरस्वती ने इसकी स्थापना की थी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कितनी बार रिपीट हुआ है, कई बार आ चुका है ये, ठीक है। और मुंगेर जो मुंगेर में तो आपका जुबेर और श्री कृष्ण सिंह ने, ठीक है। किस अधिनियम द्वारा बिहार एक अलग प्रांत बना? करा किस अधिनियम के द्वारा जो बिहार है एक अलग प्रांत बना? तो आपका ऑप्शन है भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए एक अप्रैल 1936 को भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत बिहार और उड़ीसा अलग प्रांत बन गए। इंपॉर्टेंट है, पूछा था बिहार और उड़ीसा जो है, बिहार से उड़ीसा कब अलग हुआ था? एक अप्रैल 1936 को अलग हुआ था। इससे पहले बिहार, उड़ीसा और बंगाल एक ही प्रांत थे। एक अप्रैल 1936 को सर जेम्स डेविड शिप्टन को बिहार का पहला राज्यपाल नियुक्त किया गया, जबकि मोहम्मद यूनुस को राज्य का पहला प्रधानमंत्री घोषित किया गया था। इंपॉर्टेंट है, बिहार का पहला राज्यपाल कौन था? तो डेविड शिप्टन, ठीक है। नेक्स्ट है, पटना लॉन नाम बदलकर गांधी मैदान कब रखा गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, स्वतंत्रता पूर्व की संध्या पर। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए 1948 में उनकी हत्या के बाद श्रद्धांजलि के रूप में पटना लॉन का नाम बदलकर गांधी मैदान रखा गया था। गांधी मैदान में महात्मा गांधी की मूर्ति दुनिया के सबसे कांस ऊंची जो है कांस्य मूर्ति है। हालांकि bpsc ने इस प्रश्न के लिए जो है इसका विकल्प क्या माना? ऑप्शन डी इसका विकल्प माना था, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, बिहार सोशलिस्ट पार्टी का जन्म 1934 में और इसके सचिव कौन थे? इंपॉर्टेंट है, इसके सचिव क्या कौन थे? जयप्रकाश नारायण इसके सचिव थे, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आचार्य नरेंद्र देव क्या थे? इसके अध्यक्ष थे। देखिए कितनी बार आ चुका है प्रश्न, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, किसने असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी परीक्षा के लिए केवल 20 दिन ही शेष रहते हुए पटना कॉलेज छोड़ दिया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी परीक्षा के लिए केवल 20 दिन शेष रहते हुए पटना कॉलेज छोड़ दिया था, तो जयप्रकाश नारायण ने। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका राइट आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, बिहार के एक नेता जिन्होंने असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी आकर्षक प्रैक्टिस छोड़ दी थी, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने छोड़ दिया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट, कर्नाट वंश का अंतिम राजा कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया ये। कर्नाट वंश का अंतिम राजा कौन था? तो हरि सिंह जो है कर्नाट वंश का अंतिम शासक था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हुआ। अच्छा, कर्नाट वंश की स्थापना किसने की थी? तो नान्य देव ने इसकी स्थापना की थी, ठीक है। और इसके अंतिम शासक कौन थे? तो हरिसिंह देव इसके अंतिम शासक थे और उन्होंने 1304 से लेकर 1325 तक शासन किया था। और कर्नाट वंश का जो है, इसके जो है मिथिला का स्वर्ण युग भी कहा जाता है, मिथिला का स्वर्ण काल भी इसे कहा जाता है, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट है, राजनीति रत्नाकर के लेखक हैं। राजनीति रत्नाकर के लेखक कौन है? तो चंदेश्वर। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा चंदेश्वर। 1924 में बिहार और उड़ीसा रिसर्च सोसाइटी द्वारा प्रकाशित किया गया था इसे, ठीक है, राजनीति रत्नाकर को, और इस पुस्तक के लेखक चंदेश्वर ठाकुर हैं। नेक्स्ट है, उदवंत प्रकाश के लेखक हैं। उदवंत प्रकाश के लेखक कौन है? तो मौली कवि। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा मौली कवि। उदंत प्रकाश मौली कवि द्वारा सत्रह में लिखी गई इस पुस्तक में बिहार के जगदीशपुर के उज्जैनिया राजपूत का इतिहास है, ठीक है, मौली कवि। ये सारे प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। नालंदा बिहार को किसने नष्ट किया था? अभी मैंने बताया था नालंदा विश्वविद्यालय को जो है बख्तियार खिलजी ने नष्ट किया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा बख्तियार खिलजी। नेक्स्ट है, बिहार का पहला मुस्लिम विजेता कौन था? देखिए इंपॉर्टेंट है, बिहार का पहला मुस्लिम विजेता कौन था? तो बख्तियार खिलजी ही था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका राइट आंसर हो जाएगा बख्तियार खिलजी। नेक्स्ट है, बिहार राज्य के उत्तर पश्चिमी भाग में कौन सी भूभाग आकृतियां पाई जाती हैं? करा देखिए उत्तर पश्चिम में, उत्तर पश्चिम में कौन सी सोमेश्वर पहाड़ी श्रृंखला पाई जाती है? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सोमेश्वर पहाड़ी श्रृंखला। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग छपरा और गोपालगंज को जोड़ता है? करा कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग जो ये छपरा और गोपालगंज को जोड़ता है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या पचासी जोड़ता है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस जिले में 2001 से 2011 के दौरान जनसंख्या में सबसे अधिक वृद्धि दर्ज की गई है? इंपॉर्टेंट है, करा 2001 से 2011 के दौरान जनसंख्या में सबसे अधिक वृद्धि किस जिले में दर्ज की गई है? तो ये मधेपुरा में दर्ज की गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा मधेपुरा, ठीक है। नेक्स्ट है, प्रति व्यक्ति आय मानदंड के अनुसार बिहार का कौन सा जिला सबसे गरीब है? सबसे गरीब जिला कौन सा है? तो शिवहर है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा शिवहर। नेक्स्ट है, जीविका बिहार सरकार की एक पहल है। देखिए उस समय करंट अफेयर था ये, बिहार जीविका जो है बिहार सरकार की एक पहल है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गरीबी उन्मूलन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा गरीबी उन्मूलन। नेक्स्ट, कर्नाट कर्नाटक राजवंश के संस्थापक कौन थे? कर्नाटक नहीं होगा यहाँ पे, कर्नाट होगा, ठीक है। कर्नाट राजवंश के संस्थापक कौन थे? तो नान्यदेव इसके संस्थापक थे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चंपारण में सिमराव मिथिला के कर्नाटकों ने कर्नाटकों की ये राजधानी, तो सिमराव था ये कर्नाटक कर्नाट वंश का क्या था? राजधानी था, ठीक है। नेक्स्ट है, किस सिख गुरु का जन्म पटना में हुआ था? इंपॉर्टेंट है ये, किस सिख गुरु का जन्म जो है पटना में हुआ था? तो गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ पे हुआ था? पटना में हुआ था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा पटना में किसका जन्म? गुरु गोविंद सिंह का।
इनका जन्म कब हुआ था? तो सोलह में पटना में इनका जन्म हुआ था, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? अभी मैंने बताया था कुमारगुप्त ने इसकी स्थापना की थी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। कुमारगुप्त ये गुप्त वंश का शासक था, ठीक है, इसने जो है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? करा कौन सा कथन सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अठारह सत्तावन के में दरभंगा, डुमरांव और हटवा के महाराजाओं और उनके साथी जमींदारों ने अंग्रेजों की सेना और सेना और धन से मदद की थी, यानी इन्होंने अंग्रेजों की मदद किया था। ऑप्शन ए इसका करेक्ट है, ये आपका सही है, ठीक है। नेक्स्ट है, दुखी, दुखी आत्मा, दुखी हृदय जैसे छद्म नामों से लिखकर चंपारण के किसानों की दुर्दशा को किसने उजागर किया था? तो ये किसने किया था? पीर मोहम्मद यूनिस ने किया था, पीर मोहम्मद मुनिस ने किया था। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, 1920 के असहयोग आंदोलन में राहुल सांकृत्यायन किस क्षेत्र में सक्रिय थे? 1920 में असहयोग आंदोलन में जो राहुल सांकृत्यायन थे ये किस क्षेत्र में सक्रिय थे? तो ये छपरा में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, ये छपरा में क्या थे? सक्रिय थे। इनका मूल नाम क्या था? तो केदारनाथ पांडे इनका मूल नाम था, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन बिहार के किसान नेता थे? कौन बिहार के किसान नेता? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका स्वामी विद्यानंद भी थे, स्वामी सहजानंद भी थे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका एक और दो। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिहार का अनोखा त्योहार क्या है? तो छठ पूजा है, सभी को पता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। देखिए ये भी प्रश्न पूछा गया है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पूर्व मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? पूर्व मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पे है ये? तो हाजीपुर में स्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये कहाँ पे है? हाजीपुर में है। नेक्स्ट है, उत्तर बिहार किसके लिए प्रसिद्ध है? उत्तर बिहार ये बाढ़ के लिए प्रसिद्ध है, यहाँ पे सर्वाधिक बाढ़ आता है। ऑप्शन सी। किसके प्रयास से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन आयोजित किया गया था? बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन, तो ऑप्शन बी श्री दीप नारायण सिंह के प्रयासों से। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा श्री दीप नारायण, ठीक है। बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी का गठन 1908 में नवाब सरफराज हुसैन खान बहादुर की अध्यक्षता में किया गया था, जिसका मुख्यालय पटना में था। बिहार प्रांतीय सम्मेलन का पहला अधिवेशन 1908 में पटना में हुआ था, जिसके अध्यक्ष सर अली इमाम थे। और बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन श्री दीप नारायण सिंह के प्रयासों से हुआ था। नेक्स्ट है, तीसरी बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई थी? तो ये तीसरी बौद्ध परिषद पाटलिपुत्र में हुई थी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बारे में डिटेल से पढ़ा चुका हूँ। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और उस समय शासक कौन था? तो अशोक उस समय शासक था। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? मोगली पुत्र तिस्स ने इसकी अध्यक्षता की थी, ठीक है। नेक्स्ट, राजकुमार शुक्ला किस गांव के निवासी थे? ये भी प्रश्न आ चुका है। तो ये मुरली भरवा के क्या थे?
बरहवा के निवासी थे, मुरली भरवा के। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हजारीबाग में बिहारी छात्र सम्मेलन का सोलहवां अधिवेशन कब हुआ था? इंपॉर्टेंट है। हजारीबाग में बिहारी छात्र सम्मेलन का सोलहवां अधिवेशन तो ये उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ था। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिहारी छात्र सम्मेलन का अगर पूछा जाए पहला अधिवेशन कब हुआ था? उन्नीस सौ छह में हुआ था, पटना कॉलेज में। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने स्वतंत्रता संग्राम के लिए युवाओं को तैयार करने के लिए बिहारी छात्र सम्मेलन की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, बिहार के एक प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक कौन थे? बिहारी के संपादक कौन थे? तो बाबू महेश्वर प्रसाद, ऑप्शन डी, बाबू महेश्वर प्रसाद जो है बिहारी के संपादक थे, ऑप्शन डी। ठीक है, जुलाई उन्नीस सौ छह में महेश नारायण ने अपने अखबार का नाम बिहार टाइम्स में बदल कर बिहार टाइम्स से बदलकर क्या रख दिया? इसका नाम बिहारी रख दिया। पहले इसका नाम क्या था? बिहारी, बिहार टाइम्स था। नेक्स्ट, लॉर्ड सिन्हा ने उन्नीस सौ इक्कीस में गवर्नर के पद से इस्तीफा दे दिया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बिहार और उड़ीसा के गवर्नर पद से, ऑप्शन ए। लॉर्ड सिन्हा यानी सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा ने उन्नीस सौ इक्कीस में बिहार उड़ीसा के राज्यपाल के पद से इस्तीफा दे दिया था। ये ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनका नाम ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, प्रभावती देवी किस क्षेत्र की स्वतंत्रता सेनानी थी? तो ये पटना की थी प्रभावती देवी, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रभावती देवी पटना क्षेत्र की स्वतंत्रता सेनानी थी और वह भारतीय स्वतंत्रता सेनानी जयप्रकाश नारायण की क्या थी? ये पत्नी थी। नेक्स्ट, बिहार में शुरू किए गए अस्थायी बंदोबस्त के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? अस्थायी बंदोबस्त के बारे में पूछ रहा है कौन सा सही है? ऑप्शन बी, जमीन के स्वामित्व का अधिकार जमींदारों के लिए वंशानुगत और हस्तांतरणीय बनाया गया था, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अस्थायी बंदोबस्त की बात करते हैं, इसकी शुरुआत किसने किया था? सत्रह सौ तिहत्तर में कार्नवालिस ने इसकी शुरुआत की थी। ठीक है, इसके तहत जमींदारों नामक बिचौलियों द्वारा किसानों से भूमि राजस्व एकत्रित किया जाता था। सरकार का हिस्सा कुल एकत्रित राजस्व का दस बटे ग्यारहवां होता था और जो है एक बटे ग्यारहवां हिस्सा क्या करता था, ये जमींदार रखता था। और ये पश्चिमी बंगाल, बिहार, यूपी, आंध्र प्रदेश आदि में यह प्रचलित था। ठीक है, इसे जमींदारी व्यवस्था भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? विश्व का पहला गणतंत्र कहाँ पे स्थापित हुआ था? वैशाली में। किसने स्थापित किया था? तो लिच्छवियों ने, ऑप्शन डी लिच्छवी। नेक्स्ट है, बलदेव सहाय ने एडवोकेट जनरल के पद से इस्तीफा दिया था, तो इन्होंने उन्नीस सौ बयालीस में इस्तीफा दिया था एडवोकेट जनरल से, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अकबर ने बिहार और बंगाल को अपने साम्राज्य में मिलाया था, तो पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर ने बिहार और बंगाल को अपने राज्य में मिलाया था, तो ऑप्शन सी पंद्रह सौ छिहत्तर।
नेक्स्ट है, इल्तुतमिश ने बिहार में अपना पहला सूबेदार किसे नियुक्त किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इल्तुतमिश ने बिहार में अपना पहला सूबेदार किसे? तो मलिक जानी को नियुक्त किया था, ऑप्शन डी मलिक जानी। नेक्स्ट है, नंद वंश के बाद मगध पर किस वंश ने शासन किया था? तो नंद वंश के बाद सभी को पता होगा मौर्य वंश ने किया था, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने इसकी स्थापना की थी, चंद्रगुप्त मौर्य ने। और नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो घनानंद जो है नंद वंश का अंतिम शासक था। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस समूह की नदियां बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा बनाती हैं? करा जो है किस समूह की नदियां जो बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा बनाती हैं? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, कर्मनाशा हो गया, गंडक हो गया और घाघरा नदी, ये जो है बिहार और उत्तर प्रदेश की सीमा बनाती है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चीनी यात्री ह्वेन स्वांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो इसने जो है ह्वेन स्वांग चीनी यात्री था ये, और ये नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि ह्वेन स्वांग जो है किसके समय में भारत आया था, कमेंट जरूर करिएगा, ह्वेन स्वांग किसके समय में यह भारत आया था। नेक्स्ट है, बिहार का चित्रकला विद्यालय कौन सा है? बिहार का जो है चित्रकला विद्यालय कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मधुबनी, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता पूर्व काल में निम्नलिखित में से कौन बिहार में प्रमुख जाति नहीं थी? करा स्वतंत्रता पूर्व काल में जो है बिहार की कौन सी प्रमुख जाति नहीं थी? तो कुर्मी नहीं थी। ठीक है, ऑप्शन डी कुर्मी। देखिए ऐसा भी प्रश्न पूछा गया है छियालीसवीं bpsc के द्वारा। नेक्स्ट है, ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार में कृषक वर्गों को निम्नलिखित में से किस श्रेणी में रखा गया था? ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार में कृषक वर्गों को किस श्रेणी में रखा गया था? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए, पांच गुना विभाजन, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार में निम्नलिखित में से किस समूह की नदियां उत्तर से बहने वाली गंगा नदी या उसकी सहायक नदियों में से मिलती है? उत्तर की ओर बहने वाली नदी कौन सी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका करेक्ट आंसर गंडक, कमला और बागमती, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर से बहने वाली पूछा है ना, ठीक है, ऑप्शन सी। ये कर्मनाशा नहीं होगा, ये दक्षिण से जाके मिलती है गंगा में। देखिए घाघरा यानी सरयू, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कमला और महानंदा, कोसी नदियां उत्तर से गंगा में मिलती है। ये सब ध्यान रखिएगा, ये उत्तर की तरफ से जो है गंगा में मिलती है। नेक्स्ट है, बिहार में बांगर मिट्टी पाई जाती है। बिहार में बांगर मिट्टी, तो ऑप्शन बी पूर्णिया, सहरसा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर क्षेत्र, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, झारखंड बिहार से कब अलग हुआ था? झारखंड जो है बिहार से कब अलग हुआ था? तो मैंने बताया था, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पंद्रह नवंबर सन दो हजार को जो है झारखंड बिहार से अलग हो गया था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इसमें टोटल जो है दो सौ प्रश्न थे, हमने सारे प्रश्नों को कवर कर लिया है।
कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर बताइएगा क्लास कैसी लगी, ठीक है। ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.